बच्चों नमस्कार, नए सत्र में आपका स्वागत है। कक्षा चौथी के गणित विषय में आज हम संख्याओं के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है, गिनतारे के माध्यम से भी आप जानते हैं कि एक अंक की सबसे छोटी संख्या है एक और एक अंक की सबसे बड़ी संख्या है नौ। आपने गिनतारे के माध्यम से भी देखा होगा। इसी प्रकार से दो अंकों की सबसे छोटी संख्या है दस। इसमें गिनतारे के दूसरे दहाई वाले अंक में एक गिनता एक मोती होगा और इकाई वाले में एक शून्य होगा, कुछ भी नहीं होगा, तो ये दस हुआ। और दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या है निन्यानवे। इसमें इकाई के इकाई के वाले ग्रिड में या छड़ी में पूरे नौ मोती हैं और दहाई वाले में भी पूरे नौ मोती है। अब हमारे पास और रखने के लिए जगह नहीं है, इसलिए ये सबसे बड़ी संख्या है निन्यानवे। इसी प्रकार से हमने यह भी पढ़ा है कि तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन होगी? सैकड़ा के में एक मोती, दहाई में एक भी मोती नहीं, इकाई में एक भी मोती नहीं, मतलब कितना हुआ एक सौ। और तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या इकाई के ग्रिड में, इकाई के जो क्षण है उसमें पूरे नौ मोतियां भरा हुआ है, दहाई के ग्रिड या क्षण में भी पूरे नौ मोती भरा हुआ है और सैकड़े के ग्रिड में भी पूरे नौ मोती। अब हमारे पास एक मोती डालेंगे तो और हमारे पास जगह नहीं है, इसलिए तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या है। यह हमने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है। हम यह भी जानते हैं कि एक अंक की सबसे बड़ी संख्या नौ में जब एक और जोड़ेंगे तो क्या होगा? नौ के बाद एक और लगाएंगे तो हो जाएगा दस, अर्थात नौ के बाद क्या आता है दस। उसी प्रकार से दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या में एक जोड़ेंगे तो क्या होगा? क्योंकि दोनों छड़ी जो है गिनतारों का दोनों दोनों छड़ी जो है वो पूरा भरा हुआ था, हमने देखा, तो उसमें एक और डालेंगे तो पास जगह नहीं है, तो हमको क्या करना पड़ेगा? सैकड़े वाला एक ग्रिड इस्तेमाल करना पड़ेगा। अर्थात सैकड़े में एक, सैकड़े वाले ग्रिड में एक मोती, दहाई में एक भी मोती नहीं और इकाई में भी एक भी मोती नहीं, अर्थात निन्यानवे में एक जोड़ने पर कितना आता है? सौ। नौ सौ निन्यानवे जो तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या है, यदि हम इसमें एक और जोड़ना चाहें तो क्या होगा? अब हम सबसे पहले इकाई में जब एक मोती डालेंगे तो इकाई वाले ग्रिड में तो जगह ही नहीं है, तो वो दस मोती बन के क्या हो जाता है? हमने पढ़ा है कि जब इकाई के ग्रिड में नौ मोती हो जाए, एक और मोती डालना चाहें तो कहाँ पे आ जाता है? वो दहाई वाले ग्रिड में एक बन जाता है और इकाई शून्य हो जाता है।
और इसी प्रकार से अब दहाई वाले ग्रिड में भी ऑलरेडी हमारे पास नौ है, उसमें इकाई से दस होके एक आ गया है, एक जुड़ गया है। अब इसमें क्या है, इसमें भी जगह नहीं है, तो अब क्या करेंगे हम, तो इसके बदले हम क्या करते हैं, एक अंक सैकड़ा वाले ग्रिड में डाल देते हैं इस प्रकार से। लेकिन सैकड़े वाले जगह में भी हमारे पास ग्रिड में हमारे पास जगह नहीं है, तो अब क्या हो जाएगा, तो हम इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, जैसे कि पिछले बार हमने किया था, इकाई में जब नौ के बाद अब एक और मोती डालना होता है तो हम दहाई के ग्रिड का इस्तेमाल करते हैं, दहाई में एक मोती आ जाता है, इकाई खाली हो जाता है। उसी प्रकार से जब दहाई वाले क्षण में ग्रिड में नौ मोती पूरा होने के बाद एक और आ जाता है तो सैकड़े वाले सैकड़े वाले में हम एक मोती डालते हैं और दहाई वाला खत्म हो जाता है, शून्य हो जाता है। अब हमारे पास यही सिचुएशन फिर से आ गया। अब हमारे पास आ गया सैकड़े वाले जो मोती है उसमें नौ मोती ऑलरेडी हमारे पास है, नौ सौ निन्यानवे में सैकड़े में भी नौ मोती पूरा भरा हुआ है। अब दहाई से एक मोती और आ गया है सैकड़ा बन के। अब उसको क्या करेंगे, अब दस आ गया तो हमको एक नया ग्रिड का इस्तेमाल करना पड़ेगा और इस नए ग्रिड का नाम होगा या नए क्षण का नाम होगा हजार। तो इसको हम बोलते हैं चौथा जो वाला ग्रिड होता है, पहला ग्रिड होता है इकाई का, फिर उसके बाद वाला होता है दहाई का, फिर सैकड़े का। अब हम एक नया ग्रिड का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो है हजार। तो अब सैकड़े से जब एक मोती, सैकड़े में जब नौ के बाद एक मोती और डाला जाता है तो वो और एक मोती बन के क्या हो जाता है, एक हजार बन जाता है और सैकड़े का जो ग्रिड है वो खाली हो जाता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि हजार में एक हजार में एक हजार में एक मोती है, हजार वाले ग्रिड में, सैकड़ा में एक भी मोती नहीं, दहाई में एक भी मोती नहीं, इकाई में एक भी मोती नहीं, अर्थात एक हजार ये हो जाता है हमारा एक हजार। इस प्रकार से हमारे चार अंकों वाली संख्या अर्थात नौ सौ निन्यानवे में एक जोड़ने पर हमको क्या प्राप्त हुआ, एक हजार। अब हम फिर से वापस चलते हैं, हम एक धन एक धन एक को इस प्रकार से दस बार जोड़ते जाए, एक धन एक धन एक धन एक धन एक, तो हमको क्या प्राप्त होता है, दस प्राप्त होता है, अर्थात दस इकाइयां मिलकर एक दहाई प्राप्त होता है। उसी प्रकार से दस दहाई मिलकर एक सैकड़ा प्राप्त होता है और आगे इसी तरह से दस सैकड़ा मिलकर हमको क्या प्राप्त होगा, बिल्कुल एक हजार हमको प्राप्त होता है। दस सैकड़ा माने एक हजार। अब हम देखते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। देखो यहाँ पर अ, हजार के ग्रिड में कितने मोतियां हैं, तीन। सैकड़े के ग्रिड में कितना मोती है, एक। दहाई के ग्रिड में कितने मोती है, चार। और इकाई के ग्रिड में कितनी मोती है, दो। तो ये कौन सी संख्या कहलाएगी, हजार में कितनी मोती है, तीन, तो हो गया तीन हजार। और सैकड़े में कितनी मोती है? एक, तो कितना हो गया? एक सौ, तो तीन हजार एक सौ। दहाई के ग्रिड में कितने मोती हैं? चार, तो हो गया चार माने चार दहाई माने चालीस, चार दहाई चालीस। और इकाई में, इकाई वाले ग्रिड में कितने हैं? दो, तो चालीस और दो बयालीस। इस प्रकार से इसमें ये कौन सा संख्या हो गया? तीन हजार एक सौ बयालीस आपको प्राप्त हो गया। उसी प्रकार से यदि है हजार वाले ग्रिड में दो मोती हैं, सैकड़े वाले में एक भी मोती नहीं है, दहाई वाले में चार मोती हैं, इकाई वाले में एक, एक भी मोती नहीं है, तब क्या प्राप्त होगा हमको? देखिए फिर से देखिए, हजार वाले में कितने मोती हैं? दो, सैकड़े वाले में एक भी मोती नहीं है, मतलब ये दो हजार सौ तो एक भी नहीं है, तो सौ को हमको बोलने की जरूरत नहीं है। और दहाई में कितनी मोती दिख रहा है? चार मोती दिख रहा है, तो कितना हुआ? चार दहाई यानी चालीस। और इकाई में कितनी मोती दिख रहा है? एक भी नहीं है, माने चालीस ही है। तो ये संख्या कौन सा होगा? दो हजार चालीस। अब इसको आप बताइए कितना होगा? ये जो दिख रहा है इसमें ग्रिड में, ये हजार वाले ग्रिड में कितने मोती दिख रहा है आपको? छह, सैकड़े वाले में एक भी नहीं, दहाई में चार और इकाई में पाँच। तो क्या हो जाएगा? हजार से बोलना शुरू करते हैं, हजार में छः है इसलिए छः हजार, सैकड़ा में एक भी नहीं है तो उसको बोलने की जरूरत नहीं है, तो छः हजार पैंतालीस, ये तुम्हारा अगला, अगला संख्या होगा। अब संख्या को, अंकों को शब्दों में लिखने, संख्या को शब्दों में लिखना है। हम यहाँ जो संख्या देख रहे हैं दो हजार दो सौ बाईस, इसको हम शब्दों में लिखेंगे कैसे? तो शब्दों में कैसे लिखेंगे? हजार के जगह स्थान पर, चौथे स्थान पर हजार में है तो हजार के स्थान पर क्या है? दो, सैकड़े के स्थान पर कितना है? दो, दहाई के स्थान पर कितना है? दो, और इकाई के स्थान पर भी दो है, तो ये हो जाएगा दो हजार दो सौ बाईस। उसी प्रकार से छः हजार नौ सौ पचास जो शब्दों में लिखा हो उसको कैसे लिखेंगे? छः हजार, माने हजार के स्थान पे आएगा छः, छः हजार नौ सौ पचास, नौ सौ माने सैकड़े के स्थान पर कितना हो जाएगा? नौ, और दहाई के स्थान पर पाँच और पचास माने शून्य, पचास माने इकाई के स्थान पर शून्य। इस प्रकार से हमको क्या प्राप्त होगा? छः हजार नौ सौ पचास। और आठ हजार छः सौ दो, आठ हजार छः सौ दो को हम कैसे लिखेंगे? आठ हजार के स्थान पर आठ है, सैकड़े के स्थान पर छः, दहाई के स्थान पर शून्य क्योंकि दहाई नहीं दिख रहा है दो, और इकाई के स्थान पर दो हो जाएगा। इस प्रकार से आठ हजार छः सौ दो।
बच्चों, अब हमको ये जानना है कि जो शब्दों में जो संख्या लिखा हुआ है वो संख्या, अंकों में जो संख्या चार ठो संख्या लिखा हुआ है उनमें से कौन सी संख्या है। तो जैसे पाँच हजार तीन सौ बीस, ये कौन सी संख्या है? उस पर गोला लगाएंगे अपन तो कौन सी संख्या है? ये संख्या जो है पाँच हजार तीन सौ बीस, बिल्कुल सही पहचाना आपने। उसी प्रकार से शब्दों में लिखा हुआ है एक हज़ार दो, तो इधर कौन सा संख्या होगा? एक हज़ार दो, उस पर गोला लगाएंगे तो ये जो संख्या दिख रहा है वो एक हज़ार दो माने सैकड़ा नहीं है, दहाई भी नहीं, नहीं है और इकाई में दो है, तो ये जो है एक हज़ार दो है। इस प्रकार से अब एक हज़ार दो सौ चौंतीस का विस्तारित रूप में हम कैसे लिखेंगे? एक हज़ार माने एक के साथ में हजार हो जाएगा, एक हज़ार दो सौ, दो सौ, फिर तीस और धन चार, ये जो होता है विस्तारित रूप होता है। हजार को अलग कर दिए, सैकड़ा को अलग कर दिए, दहाई को अलग कर दिए और इकाई को अलग कर दिए। इस प्रकार से हमने ये विस्तारित रूप एक हज़ार दो सौ चौंतीस का विस्तारित रूप देखा। दो हज़ार चार सौ तीस, अब देखेंगे हम दो हज़ार चार सौ तीस का विस्तारित रूप क्या होगा। दो हज़ार, हजार के स्थान पर कितना है? दो है, इसलिए लिखेंगे दो हज़ार, दो के बाद तीन शून्य, धन चार सौ, तो सैकड़े में कितना है? चार, तो चार सौ के लिए चार और दो शून्य, और दहाई में कितना है? तीन है, मतलब तीन दहाई मतलब कितना होगा? तीस, और इकाई में एक भी नहीं है तो हो जाएगा शून्य इकाई। तो इस प्रकार से हम लिखते हैं दो हजार धन चार, चार सौ धन तीस धन शून्य, इस प्रकार से दो हजार चार सौ तीस।